सहारा से अपने ही पैसों की उम्मीद में लाखों निवेशक धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन इस बीच सहारा निवेशकों के लिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है। वर्षों से पैसा वापसी की राह देख रहे सहारा के निवेशकों के चेहरे पर मुस्कान लौट रही है। बीते 2 दिनों में 105 निवेशकों के खाते में राशि अंतरिम की गई है। 1000 से अधिक निवेशकों को दस्तावेज के सत्यापन के लिए बुलाया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मंशा अनुरूप जिले में चिटफंड कंपनी के खिलाफ लगातार कार्रवाई करते हुए निवेशकों को उनकी राशि वापस दिलाई जा रही है। चिटफंड की राशि वापस मिलने पर निवेशकों में हर्ष व्याप्त है। कलेक्टर डोमन सिंह के मार्गदर्शन में पिछले 2 दिनों से sahara india के 312 निवेशकों को 15,96,522 की राशि वापस की गई है, जिसमें राजनांदगांव तहसील अंतर्गत 20 सितंबर को 72 निवेशकों के 4,81,301 रुपए एवं 21 सितंबर को 33 निवेशकों के 1,93,407 रुपए वापस किए गए हैं। इसी तरह पिछले 2 दिनों में 105 निवेशकों को 6,74,708 रुपए की राशि वापस की गई है। इसी प्रकार छुरिया तहसील अंतर्गत 20 सितंबर को 48 निवेशकों के 1,74,601 रुपए एवं 21 सितंबर को 53 निवेशकों के 2,93,418 रुपए वापस किए गए। इसी तरह पिछले 2 दिनों में 101 निवेशकों को 4,68,019 रुपए की राशि वापस की गई है। डोंगरगढ़ तहसील अंतर्गत 20 सितंबर को 89 निवेशकों को 3,95,835 रुपए एवं 21 सितंबर को 17 निवेशकों को 57,960 रुपए वापस किए गए हैं। इस तरह पिछले 2 दिनों में 106 निवेशकों को 4,53,795 रुपए की राशि वापस की गई है। राजनांदगांव तहसील अंतर्गत 22 सितंबर को 357 निवेशकों तथा छुरिया एवं डोंगरगढ़ तहसील के 100-100 निवेशकों को राशि वापस की जाएगी। आपको बता दें कि sahara india के निवेशकों का पैसा फंसने होने के कारण अकेला मालिक नहीं है, बल्कि कई राज्यों के निवेशकों का पैसा सहारा में फंसा है। बिहार के अलग अलग अदालतों के साथ ही पटना हाई कोर्ट में भी इसकी सुनवाई हो चुकी है। पटना हाई कोर्ट में सहारा की ओर से कहा गया था कि उनका पैसा सेबी ने रोक रखा है। सेबी ने उनके फंड पर लगी पाबंदी खत्म होते ही निवेशकों को पैसा लौटा दिया जाएगा। देश में ऐसे लाखों निवेशक हैं जिन्होंने sahara india परिवार की चिटफंड कंपनी की बचत योजना में पैसा निवेश किया है, लेकिन अब मैच्योरिटी अवधि पूरी होने पर अपने ही भुगतान के लिए दर दर भटक रहे हैं। आपको बता दें कि sahara india परिवार की इस चिट फंड कंपनी का करीब 25,000 करोड़ रुपए सेबी सहारा खाते में फंसा है। इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट में सहारा श्री सुब्रत राय पर मुकदमा भी चल रहा है, लेकिन निवेशकों का पैसा न तो सेबी और न ही सहारा भुगतान कर रहा है। तो आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। आपके लिए जानकारी लिखी है हमारे सहयोगी राजकमल ने। फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।